नमस्का दोस्तों मेरा नाम है प्रवियन वर आप देख रहे हैं पावी का फ्लुइड से इस चान को एक बार फ़र्ज है तो आज मैं लेकर आपके लिए बहुत इंपॉर्टन टॉपिक अगेन फ्लुइड मशीन री दिस इस बीस रॉन सेंटिफिकल पंप जो इसके बारे चान सब्सक्राइब किजिए लाइक इन चेकर मत भूलीगा तक मैं सी एजुकेशन वीडियो अपके हमीशा हर पले गया तरह होते हैं चली स्टार्ट करते मारा आज का टॉपिक दिस इस मुल्टी सेंट्रिफिगल पंप के हम यानि के और भी अप्लिकेशन देखेंगे यह बहुत वर्सटाइल पंप है सबसे जाधा इंडस्ट्री में इसी को यूज किया जाता है भले लिक्विड में कुछ परसेंटेज में अगर आपका सॉलिड है मगर वो डिफाइन होना चाहिए कि कितना परसंट सॉलिड है 5-10 परसं यह बहुत बहुत इसली हैंडल कर लेता ह इसलरी को इधर से उधर पहुचा देता है काफी सस्ता है लेस यह बूल सकते हैं कि जो स्पेस लेता है इंस्टॉलेशन के लिए अगर इसके कंपारिजन में इसली है तो काफी कॉसली है हाई प्रेशर पंप जरूर है डेपनिटल कोई प्रॉब्लम नहीं मगर हाई प्रेश के सेंट्रिफुगल पंप में दो या फिर दो से जादा इंपैलर्स हैं तो वो पंप कहला था हमारा मल्टी स्टेज सेंट्रिफुगल पंप क्लेर हो गया अब यह एक चीज जरूर थोड़ी जी गौर करने वाली बात है कि जो दोनों इंपैलर है ठीक है अब आपने तो इंपैलर्स हो सकते हैं दोनों एक ही शाफ्ट में हो या फिर अलग अलग शाफ्ट पर सक्कोंड और यह तो आपके सामझी या आप चीक है यह एक function है उसका क्या फाइदा है pump जब parallel operate होता है तो उसका क्या फाइदा है pump जब series में लगता है तब उसका क्या फाइदा है सबसे पहले I think हमें pump in parallel के बारे में बात करें चाहिए ठीक है यह हमारा reservoir जिसको sump भी बोलते हैं यह है दो centrifugal pump अब यहाँ पर साफ साफ पता चल रहा है यह हमारी suction line यह वाली fluid उपर जा रहा है मालनी चेपानी है यह pump number one है यह pump number two है बीच में मैंने impeller बना के रखा हुआ है तो कहने का मतला में यहाँ पर दो impeller है मगर दोनों भी अपनी अलग-अलग shaft में mounted है और दोनों motor से connected है ठीक है definitely अगर motor से connected होंगे तभी तो impeller घुमेगा impeller घुमेगा तो तभी यह fluid यहाँ से सक करेगा और बाहर main delivery line पे पहुँचाएगा तो एक बार repeat कर लेते हैं याद र impeller है वो अलग-अलग shaft के ऊपर mounted है और मैंने क्या बोला था यह multi-stage centrifugal pump है क्यों क्योंकि इसमें 2 या 2 से ज्यादा impeller होने चाहिए तब वो pump कहला है multi-stage centrifugal pump तो यह हमारी suction line यह हो गई हमारी delivery line बस नहीं तक इस pump की यहां से यहां तक delivery line है और इस pump की यहां से यहां से यहां त discharge कर रहा है Q1 सब होउज माल लेता है Q1 की value दे रेता हूँ यह 100 लीटर पर मिनिट क्या है यह जो pump नम्बर ладно है यह pump कर रहा है flow rate यानिके discharge जू है 100 लिटर पर दूसरा उसने जो flow rate यानि कि discharge दिया है delivery line पे और इस pump ने जो discharge दिया है यो दोनों हो जाते हैं add और main जो delivery line है आपकी यह जो main common delivery line है यहाँ पे आपको addition of discharge मिलेगा मतलब अगर pump को आप parallelly operate करवाते हैं तो आप ज्यादा quantity में discharge प्राप्त कर सकते हैं ज्यादा quantity में discharge ले सकते हैं तो outlet वा 100 तो total कितना discharge होगे हमारा 200 liter per minute तो आप यह कर सकते हैं अगर यहाँ पे three number of impellers कर ले हैं ठीक है तो यह 100 plus 100 plus 100 जितने आप करना चाहिए उतना यह discharge आपकी outlet line में ज्यादा हो जाएगा याद रखेगा कि outlet line का जो dia है वो ज्यादा ही रखेगा क्योंकि discharge ज्यादा होने जा रहा ह हाँ डाया अगर कम जादा अगोदा velocity भी फरक पढ़ सकता है वो तो designing पर depend करता है तो यहाँ पर लिखाओ मैंने total discharge total जो discharge होगा suppose यहाँ पर five number of impellers है और हर एक pump के अंदर जो लगवा impeller है वो 100 liter per minute की discharge कर रहा है तो फिर पाच अगर पॉम्प लगे होंगे parallel में तो लगबग 500 liters का क्या मोलते हैं discharge करेगा ठीक है तो देखिए N is nothing but five number of impellers यहाँ तर टू लगए तो इसकी जगह मैं क्या लिखूंगा तू ठीक है और क्यों क्या है एक दे रहा है 100 liter के इसाब से तो total discharge हो जाएगा हमारा that is 200 liter per minute इसका symbol ठीक है इसका symbol generally centrifugal pump को कैसे बताया जाता है मैं यहा symbol तो यह ऐसे operate किया जाता है तो मैं इसको कैसे दो centrifugal pump के symbol है यह operate हो रहा है और यह discharge line है इनकी discharge में common कर दोगा तो Q1 और यह Q2 तो जो outlet में line मिलेगी हमें Q1 प्लस Q2 की line मिलेगी clear हो गया और यह है हमारा reservoir I hope आपको clear हो गया तो इसमें क्या होता है pump अगर parallel में लगते है तो फ यह दो लगा था हमने parallel तो parallel लगाने से फाइदा है हमारा discharge बढ़ जाता है quantity of discharge बढ़ जाता है ओके तो और याद रखी है यह बहुत versatile pump है मैंने आपको मेरे पिछले वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने आपको लाप्स में बताया था कि पहले तो क्या pumps देखे आजकर जो आजकल जो pumps आ रहे है उसमें क्या रहता है कि आपका जो pump का यानि इंपेलर का जो shaft रहता है वो directly coupled रहता motor के साथ आजकल जो घरों में pumps आ रहे हो तो directly पता नहीं चलता कि impeller कौन सा है motor नहीं दिखते है बस तो हम बोलते है यार motor दे दो तो मैं बोलता हूं कि जो pump है वो inbuilt ही सेनिफिकल pumps में तो आपको विडियो मिल जएंगे मेरी lapse के तो से पुली लगी होती है फिर फिर बेल्ट दूसरी पुली से मतलब ये जो 벤 है एक पुली से दूसरी तख लगी होती है और दूसरी जो पुली है वो है motor की पुली मूंतर रोटेट होगी, पुली sia testimony रोटेट होगीा, पुली से बैल्ट रोटेट होगी, तो दूसरी साइडर, वो IT करेगी आपकी पं B की पुली को और फिर पंप आपका ओप्रेट को ठीक है तो चली अब बात करेंगे हम थोड़ा सी complicated दीख रहा हूँ यह तो काफी easy दीख रहा होगा ठीक है यह है हमारा देखे इसमें shaft common है और यहाँ पर आपको दो impeller एक साथ mount हुए दिख रहे हैं और वो जो है यह हमारा यहाँ लिखा हूँ मैंने यह हमारा pump in parallel यह हमारा two stage pump with impeller in series अब यह लगटा क्या दिखने में series है तो मैं आपको बताता हूँ series कैसा हो ठीक है generally suppose यह हमारा reservoir है यह हमारा reservoir है इसकी line थोड़ी से लंबी कर देता हूँ यह हो गया हमारा यह जो delivery line है यह दूसरे pump का suction line का का काम करता है क्या करता है suction line का का काम करता है तो हमारा outlet पे जो discharge है वो बहुत बढ़ जाता है देखे कैसे discharge नहीं स्वरी head बढ़ जाता है यानिकि pressure बढ़ता है suppose suction line में जो pressure था वो था one bar का pressure ठीक है का काम करता है समझ रहें तो समझ रहें मैं क्या बोल रहा हूँ मैं यह बोलना चाहरा था कि pump number one की outlet यानिकि delivery line में pressure कितना है 10 बार का और यह किस ने दिया है तो यानिकि actual pump ने कितना दिया अगर देखा जा तो pump ने दिया 9 बार का pressure अब यह जो delivery line है जो firstly है यह अब suction line यानि कि आपकी suction line बन जाती है आपकी pump number two की तो outlet में आपको मिलता है 20 बार का pressure तो यह यहाँ पर क्या है कर रहा है वही चीज़ यह भी है मगर दिखने पर थोड़ा सा जीब दिख रहा है क्योंकि यहाँ पर impeller एक ही shaft पर operate हो रहा है तो outlet पर आप देखेंगे खुद से pump ने कितना दिया है इसमें भी 10 बार का pressure दिया है कहने का मतलब है जब pump आपके series में लगते हैं तो pressure आप outlet पे जादा ले सकते हैं जितने number of pumps यानि कि impellers उतना number of pressure आप जादा ले सकते हैं ताकि जो pump दे वो constant ही pressure दे यह 9 बार दे रहा है तो यह pump दे रहा है 9 बार का head दे रहा है या pressure दे सकता है तो अब total head कितना है अभी देखें simply हर एक क्या बोलते है pump का impeller कितना head दे रहा है वो दे रहा है खुद से 9 बार का ठीक है कितरी impeller है 2 है यानि कि हमें 9 हुजा 18 हो गया है total head हमें कितना मिलेगा this is 18 बार I hope आपको clear हो गया होगा अब दूसरी चीज इसका और इसका mail कैसे है यहाँ पर देखें यह सेम ही चीज है यहाँ पर हमें नहीं हमारे impeller को अलग-अलग impeller पर operate करवाया है यहाँ से fluid पहले enter होता है यहाँ से निकलता है प्रेशर बढ़ जाता है यहाँ पर आते हुए फिर यह डॉटेड लाइन में मैं आपको दिखा रहा हूँ यह भी pipeline ही है यह भी pipeline ही है तो देखें इनलेट पे pressure कम था धिरी दिर आगी बढ़ता है जैसी वह impeller के outlet पे निकलता है तो प्रेशर बढ़ जाता है माल जीजह यहाँ पर होई था यह वन बार है यहाँ पर निकलते निकलते यहाँ पर वन बार था ठीक है जो चीज में ऊपर के लिए बता रहा हूँ वही चीज नीचे डिल भी आपके लिए याद रखेगा क्योंकि impeller तो ऐसे घुमते है ना ऐसे तो आपके सामने तो ऐसे घुमेगा मगर यह देखें यह front view है मगर मैंने इसको टिड़ा कर दिया है तो ऐसे घुमेगा तो माल जी अब यह घुमते जाएगा दूसरे impeller के inlet तो आउटलेट पर कितना था पहले impeller के 10 बार तो इनलेट पर भी 10 बार ही रहे है यहां पर पर पॉम्प जो है pump एक ही है मगर यहाँ पर उसके जो impeller वो series में लगे और एक ही shaft में mounted है तो यह क्या करता है pressure बढ़ाने का काम करता है अगर series में आपका pump मतला impellers लगे होते हैं या फिर pump लगे होते हैं तो I hope आपको easily सारे चीज़ें समझ में आगी होगी जो मैंने ऊपर के लिए बताएं वही देखें नीचे के लिए भी आपने के बल है यहाँ पर inlet पर 1 बार आउटलेट पर 10 बार फिर यही आपके दूसरे impeller के लिए क्या बोलते हैं आपका 19 बार आउटलेट पर आजाएगा यहाँ से बार इकल देगा 19 बार आउटलेट पर आजाएगा तो I hope आपको सारी चीज़ें क्लेर होगी होगी इट्स क्वाइजी तो याद रखेगा सिरीज, पंप को सिरीज में कब ऑपरेट करना उसका क्या फाइदा है पंप को पारलली ऑपरेट करना तो उसका क्या फाइदा है अगर आप ऐसी एजुकेशन वीडियो चाते है तो मैं पूरी कुर्शुर करूँगा टाइमिंग लीडियो लेका ने की आप मुझे कमेंट के सिरीज जीगा मैं पूरी कुर्शुर कर टामिंग लीडियो लेका ने थांक्स पूर वाचिंग तन्हें बात